नमस्कार दोस्तों मैं कनेयालाल स्वाकत करता हूँ आपका इस यूटूब चेनल Study with Kale Sir में दोस्तों आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ रीट मनो विज्ञान का मोडल पेपर 16 लेकर दोस्तों ये रीट मनो विज्ञान का सोलवा पेपर है इससे पहले में रीट मनो विज्ञान के 15 मोडल पेपर ले चुका हूँ अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप उनको जरूर देखिए उसका लिंक आपको इस वीडियो के आई बटन पर और साथ ही इस जगे आपको रीट मनो विज्ञान टेस्ट की पले लिस्ट मिल जाएगी तो वीडियो में अंतर तक बने रहिए दोस्तों इस टेस्ट में कुल 30 प्रशन है जो की रीट लेवल 1 और लेवल 2 तुनों ही की दृष्टी से बहुत महतोपूर है दोस्तों अगर आप 30 में से 20 प्रशन सही करते हो तो यकीन मानिए आपकी तैयारी बहुत बढ़िया है तो अंतर तक बने रहिए और आखिर में कमेंट में जरूर बता कर जाएए कि आपके कितने सही हुए और आपको प्रशन कैसे लगे चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं अगर आप चेनल पर नए है तो बिल प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर 4 उप्रियोक्त सभी का दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करना है आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और शेयर करने से अने मित्रों को भी टेस्ट का फाइदा मिलेगा दूसरा प्रशन है प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर 3 समँष्याद मग बालक के नाम से जाना जाता है चलिए दोस्तों अगला प्रशन है प्रशन है प्रशन ममर 4 सर्वप्रथम जीवन वृत्तांत विद्धि का प्रयोग किस मनोवेग्या निक ने किया जोन लोग वुडवर्थ टाइड तो बताएए इस प्रशन का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प नमबर 3 टाइड मेन शरुपर्थम जीवन वरतांत विधी का प्रियोग टाइड मेन नी किया था चलिए अगला प्रशने दोस्तों प्रशन नमबर 5 मन्द बुध्धी बालकों की शिक्षा का सोरूप है विशिष्ट कक्षाई अपनी देखबाल प्रशिक्षन व्यक्तित्व शिक्षन उप्रोक्त सभी तो बताईए इस प्रश्ण का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार उप्रोक्त सभी यहाँ पर सही होगा अ वो संकर्ष और तुफानों की अवस्ता होती है उसके बाद किश्रावस्ता के बाद जो उत्तर किश्रावस्ता आती है जिसे ही बालक उत्तर किश्रावस्ता में आता है यो अवस्ता के लिए तैयार होता है तो उस समेव है इसता ही नेतिक सिध्धान्तों का निर्मान करने अगला प्रशने दोस्तो प्रशन नंबर आठ कलाकार शिक्षक के हाथ में यह पाठ्ठे क्रम एक साधन है जिससे वह पदार्थ यानि की सिक्षार्थी को अपने आदर्श उद्देश्य के अनुसार अपने स्टूडियो यानि की स्कूल में ढाल सके कथन किसका है कनिंगम का म समबंध में कौन सा कथन गलत है एक निश्चित क्रम में होता है आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है यह समगर परिवर्तन का समू है इन परिवर्तनों को मापा जा सकता है तो बताइए इस प्रशन का सही उतर क्या है दोस्तों यहाँ पर इस प्रशन का सही उतर है विकल्प उसमें उसमें शामिल नहीं है जबकि विशे वस्तू-संक्रिया उर उत्पद present यह तीनों ही उसमें शामिल है अगला प्रशने हैं दोस्तो प्रशी बताएणगर इस प्रश्ण का सही उत्र क्या है दोस्तो आगला प्रश्ण का सही उत्र है प्रियात्माग अनुसंदान में परी ना मो का परयोग करता है शोद करता है अगला प्रस्णाग अनुसंदान का सोपान है समश्या का चायान तत्य संग्र है कि विधिया योजना का कार्यान वयन उप्रियुक्त सभी तो बताइए इस प्रशन का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प नमबर एक समविधानिक समविधान में जो शिक्षा का अधिकार है वो मूल अधिकार ह अगला प्रशन है प्रशन नमबर 17 आदत समाज का विशाल चक्र और उसकी परम सरेष्ट संरक्षी का है ये कहा है रोश्टर ने कलेपर ने जेम्स ने ड्रेवर ने तो बताइए इस प्रशन का सही उतर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर 3 जेम्स ने में शिक्षकों के कुल स्विक्रत पद संख्या के 10 परतिशत से अधिक रिक्त नहीं होंगे इसके ताहरत कक्षा 1-5 के विद्या ले में 60 बच्चों तक शिक्षकों की संख्या होनी चाहिए 2, 3, 4, 5 तो बताईए इस प्रशन का सही उतर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर 1-2 यहाँ पर सही अंसर होगा 2-6 बच्चों पर 2 शिक्षक होने चाहिए अगला प्रशन है दोस्तों विकल्प प्रशन नमबर 19 शिक्षा का अधिकार कानून 2009 के तहट पहली से 5वी कक्षा के लिए कितने कारे दिवस अनिवार्य है 220, 170, 200, 25 तो बताईए इस प्रशन का सही उतर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर 3, 200 आगला प्रशन है दोस्तों प्रशन नमर 20 राजस्तान में निशूल का एवम अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 लागू किया गया है इसके तहट कक्षा एक से पांच तक के बच्चों के लिए कितनी किलोमेटर की पेदल दूरी की सीमा में विध्याले इस्तापित करना अनिवार्य है एक किलोमेटर दो किलोमेटर आधा किलोमेटर चार किलोमेटर तो बताइए इस प्रशन का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्र है विकल्प नमबर 1, 1 किलो मेटर 1 से 5 तक के बच्चों के लिए विध्या लेकी जो दूरी है वो 1 किलो मेटर होनी चाहिए इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए अगला प्रशन है दोस्तों प्रशन नमबर 21 सामाजिक व्यवाहर के अंतरकत बालक किस योग गिता को अरजित करता है सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवाहर करना सामाजिक प्रतिगमन प्रबोत्वशाली व्यवाहर सामाजिक सहभागिता तो बताईए इस प्रश्न का सही उत्र क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्र है विकल्प नमर एक सामाजिक प्रत्यशाओं के अनुसार व्यवहार करना इस योगिता को बालक अर्जित करता है अगला प्रशन है दोस्तों प्रशन नमर बाईस विद्याले में सिक्षक बालकों के समायोजन के लिए निमन में से क्या नहीं करेगा कठोर दंड देकर कारे करवना समविगात्मक इस्तिरता लाने का प्रयास करना सहानू भूति पूर्ण व्यवहार करना व्यक्तिगत शिक्षन की व्यवस्था करना तो बताईए इस प्रशन का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प नमर एक कठोर दंड देकर कार्य करवना यहां पर सही आंसर होगा चलिए दोस्तों अगला प्रश्ण है प्रश्ण का सही उत्र क्या है दोस्तों इस प्रश्ण का सही उत्र है विकल्प नमबर तीन माता पिता का मानसिक संतुलन नहीं होगा मानसिक तो वो अच्छे से उसकी परवरिश नहीं कर पड़ाएंगे उसको जो वातावर्ण है वो अच्छा नहीं मिलेगा तो इस प्रकार से सामाजिक कारण है जो ये बनता है अब ये है जो इस सामाजिक कारण से संबंदित नहीं है निम्न बुद्धी सहुविगात में गाइस तेरता ये बालक के विक्तिगत मानसिक विकास आदि से संबंदित है जबकि सामाजिक से संबंदित तीसरा विकल्प है तो यही अपना सही अंसर होगा, अगला प्रशन है दोस्तों प्रशन नंबर 24, बाल अपराद की वह है विधी, जिसमें बालक की आवशक्ताओं को ध्यान में रखकर, सामजिक वातावरण में परिवर्तन लाया जाता है, वह है मनो विज्यानिक विधी, वातावरण वरना आत विधी, मनो विशलेशन आतमक विधी, उप्रियोक्त सभी विधियां, तो बताईए इस प्रशन का सही उत्तर क्या है, दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है, विकल्प नंबर 2, वातावरण आतमक विधी, सामजिक वातावरण में परिवर्तन लाया जाता है, तो विकल्प प्रशन, प्रशन, नमब एक रिनात्मक ये अधिगम अंतर準 के सिध्दान्त में से नहीं है तो अपना प्रशन होगा दोस्तों विकल्प नमब एक चलिए दोस्तों अगला प्रश्ण है प्रश्ण नमबर 26 अंतरमुखी व्यक्तित्व की विशेशताएं हैं संदे ही संकालू सुभाव के तथा एकांत प्रिया होते हैं दूसरों के साथ हज़ी बंजाक में भाग लेना पसंद नहीं करते कम बोलने वाले तथा लजज़ाशील होते हैं दूसरों को प्रशन रखने का प्रयास नहीं करते उप्रियुक्त सभी तो बताईए इस प्रश्ण का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्पन नमबर 4 उप्रियुक्त सभी यहां पर सही होगा अधिगम जो अंतरमुखी व्यक्तित्व उसकी विशेशताइं ये सभी हैं चलिए दोस्तों अगला प्रशन है प्रशन नमबर 27 वाटावरण के साथ सामानिय एवं इस्थाई समयोजन ही व्यक्तितु है इस परिभाशा को लिखा है आलपोर्ट ने वेलेंटाइन ने गेट्स ने बोरिंग ने तो बताइए इस प्रश प्रशन का सही उत्तर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प नमबर 3 अनुकूलित अनुक्रिया चलिए अगला प्रशन है दोस्तों प्रशन नमबर 29 विद्यारतियों में तरक शक्ति के विकास के लिए एक अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे किसी गौढलक से दिये गई विशेपर विचार प्रस्तृत करवाना, समुह चर्चा का अयुजन करवाना, एक या दो चाथरों से प्रतिवेदन तयार करवाना, एक चाथरों से निश्चकार से प्रस्तृत करवाना, तो बताइए कमेंट कीजिए, इस परशने का सही आनसर क्या है, दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नमबर दो समूह चर्चा का आयोजन करवाना तर्क शक्ति के विकास के लिए सबसे बड़िया विकल्प होगा समूह चर्चा का आयोजन करवाना चलिए दोस्तों अगला और आखरी तेस्वा प्रश्न उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए तीसवा प्रशन है किसी विशेश परिस्तिती में किसी दिये गए सामाने सिद्धान्त को लागू करने की शमता को कहा जाता है तो बताइए इस प्रशन का सही उतर क्या है दोस्तों इस प्रशन का सही उतर है विकल्प नमबर तीन निगमन तर्क यहाँ पर सही आंसर होगा चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो में नए टेस्ट के साथ तब तक के लिए नमस्कार